Hello student, welcome back to my channel Samrat Academy. Student, मेरा नाम आकाश। मेरे प्यारे बच्चे, अगर आप भी 2023 Board exam देने वाले हो तो आपके लिए वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मेरे प्यारे बच्चों, चार चार अंक वाले लघुत्तरीय महत्वपूर्ण प्रश्न डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है, जो कि बहुत ही काफ़ी महत्वपूर्ण है, जो कि चार नंबर के लिए आते हैं। और जो आज की वीडियो में प्रश्न डिस्कस करूंगा हंड्रेड परसेंट एग्जाम में आएगा, वो सबको मालूम है, ठीक है। बस आप लोगों को इन क्वेश्चनों को अच्छे से प्रैक्टिस करके जानी है। अगर अच्छा नंबर लाना चाहते हो पंचानवे परसेंट, तो मेरे प्यारे बच्चों जितना प्रश्न आपको बता रहा हूँ सारे प्रश्न आपको तैयार होना चाहिए ईमानदारी से, ठीक है। तो आप लोगों का ये जो स्कोर आप लोगों का है और आसानी से आप लोगों का एकदम बिल्कुल आराम से पूरा हो सकता है। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले वीडियो को लाइक नहीं है तो लाइक कर दो, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। एक एक पॉइंट मैं आराम से डिस्कस करने वाला हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। देखो पहला प्रश्न जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्या है कि दो घनों जिनमें जिनमें से प्रत्येक का आयतन चौसठ घन सेंटीमीटर है के संलग्न फलकों को मिलाकर एक घनाभ बनाया जाता है, इससे प्राप्त घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। देखिए प्रश्न क्या कह रहा है, कह रहा है ना कि दो घन है, दो घनों को मिला के एक घनाभ बन रहा है। कह रहा है कि दो घन है और एक घन का जो आयतन है वो आपका चौसठ घन सेंटीमीटर है। तो कह रहा है कि इनके संलग्न से, मतलब दो घनों को अगर मैं आपस में मिला दूं तो एक घनाभ बनेगा, उसी घनाभ का आपका पृष्ठीय क्षेत्रफल आयतन पूछ रहा है। मतलब चित्र के माध्यम से देखा जाए तो समझ में आ जाएगा। अभी आप लोगों को कहना चाह रहा है, जैसे एक घन है, देखें पहले चित्र बना लेते हैं फिर इसके बाद हल करते हैं। देखिए एक घन है, यह ये आपका एक घन हो गया, ठीक है। इस तरह मैं घन बना देता हूँ अच्छे से आकृति इसकी, ठीक है। आपको भी ऐसे ही बनाना है। देखो एक घन दो घन, दोनों घनों को आपस में जोड़ दिया है और दोनों घनों को आपस में जोड़ा है तो एक घनाभ बन गया। अब इस घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल पूछ रहा है, ठीक है। अब इसमें हमको बोला था कि एक घन का आयतन चौसठ घन सेंटीमीटर है, ठीक है। अब देखिए यहाँ से आप करेंगे क्या, एक क्लू आपको दिया है कि घन का आयतन, यहाँ पे आप लिखोगे कि घन का आयतन, घन का आयतन आपको दिया है यहाँ पे चौसठ घन सेंटीमीटर, ठीक है, चौसठ घन सेंटीमीटर आपको दिया है इसका आयतन।
अब देखिए आप लोग, घन का आयतन का फॉर्मूला क्या होता है, ए क्यूब। ए क्यूब बराबर आपको दिया है चौंसठ, ठीक है। अगर मैं यहाँ से ए निकालूं तो ए बराबर क्या हो जाएगा, या घन है तो उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा आपका घनमूल, ये चौंसठ का क्या निकलेगा यहाँ पे घनमूल, तो ए बराबर क्या आ जाएगा, चौंसठ का घनमूल निकालोगे तो आ जाएगा चार, तो चार सेंटीमीटर ये क्या आ गया आपका भुजा आ गया। और घन की सभी भुजाएं बराबर होती हैं, सबको मालूम है, ठीक है। तो यहाँ से आपको देखने को एक बात ये मिल गया कि यहाँ से लेकर यहाँ तक ये जो एक घन है इसकी भुजा कितनी है, ए बराबर चार सेंटीमीटर, ठीक है। और इसका ये भी भुजा कितना है, उतना ही है, क्योंकि घन की सभी भुजाएं बराबर होती हैं, तो ये भी चार सेंटीमीटर है, ठीक है। तो इसका लंबाई भी चौड़ाई भी ऊंचाई भी और चौड़ाई भी सभी चार सेंटीमीटर होगा, और ये भी आपका क्या हो गया चार सेंटीमीटर, ठीक है। लेकिन दोनों घनों को जब आपस में जोड़ेंगे तो यह चार सेंटीमीटर और इसका भी ये हो जाएगा चार सेंटीमीटर, ठीक है। और इसकी जो चौड़ाई है भी चार सेंटीमीटर और ऊंचाई भी इसकी क्या हो जाएगी चार सेंटीमीटर, ठीक है। लेकिन आपको देखने की एक बात यहाँ पे मिलेगा, देखो एक चीज यहाँ पे अगर हम निकालें, घनाभ की बात करते हैं, अब तो घन का काम हो गया कि घन का आयतन दिया था तो उसे हमने भुजा निकाल दिया। अब हमसे टोटल पूछा है घनाभ का आयतन, ठीक है। अब देखिएगा यहाँ पे जैसे ही घनाभ का आयतन का फॉर्मूला लिखेंगे हम लोग, घनाभ का आयतन नहीं, घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल पूछा है, घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल, तो घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल हमसे पूछा है, तो घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या होता है कि दो गुणे लंबाई गुणे चौड़ाई प्लस चौड़ाई गुणे ऊंचाई फिर प्लस ऊंचाई गुणे लंबाई, यह फॉर्मूला होता है घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल का। अब देखिए इसके लिए हमें लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई चाहिए, तभी तो वैल्यू रखेंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे चलिए लंबाई निकालते हैं, लंबाई बराबर क्या हो जाएगा, तो लंबाई हो जाएगा चार सेंटीमीटर या और चार सेंटीमीटर या, टोटल लंबाई की अगर बात करें घनाभ का तो आठ सेंटीमीटर हो जाएगा। तो लंबाई क्या हो जाएगा चार और प्लस चार बराबर कितना आठ सेंटीमीटर, इसकी क्या हो गई लंबाई हो गई। अगर चौड़ाई की बात करें तो चौड़ाई चार सेंटीमीटर, देखो चौड़ाई चार सेंटीमीटर ऊंचाई चार सेंटीमीटर, तो यहाँ पे चौड़ाई बी बराबर क्या हो जाएगा चार सेंटीमीटर और ऊंचाई एच बराबर बी क्या हो जाएगा आपका चार सेंटीमीटर। सिर्फ लंबाई चेंज हुई है, तो लंबाई आठ सेंटीमीटर, चौड़ाई आपका चार सेंटीमीटर और ऊंचाई आपका चार सेंटीमीटर। अब आराम से घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल निकल जाएगा, क्या हो जाएगा दो गुणे लंबाई कितना है आठ गुणे बी, बी का वैल्यू कितना है चार प्लस बी चार गुणे एच चार प्लस एच चार लंबाई आठ। ठीक है, अब जिसे हल करेंगे तो क्या हो जाएगा दो आठ चौको बत्तीस प्लस चार चौको सोलह और प्लस आठ चौको बत्तीस, तो हो जाएगा दो बत्तीस बत्तीस कितना हो जाएगा चौंसठ और प्लस कितना हो जाएगा सोलह, तो हो जाएगा दो और जोड़ेंगे तो छः चार दस और छः एक सात एक आठ अस्सी और गुणा करेंगे तो अस्सी दूना के एक सौ साठ। ठीक है, एक सौ साठ वर्ग सेंटीमीटर इसका क्या आ गया पृष्ठीय क्षेत्रफल। ठीक है, तो यह इस प्रकार लगाएंगे, ये इसका आंसर होगा। तो देख पा रहे हो प्रश्न बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आराम से जब सम, समझते हुए चलोगे तो ये प्रश्न आराम से लगा पाओगे। तो आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। चलिए तो इसको नोट कर लेना, ये पहला प्रश्न यहाँ पे क्लियर हो गया, समझ में आ गया ना आप लोगों को, अच्छा प्रश्न था, क्लियर हो गया होगा। चलिए दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। चलिए देखिए दूसरा प्रश्न देख लीजिए। दूसरा प्रश्न यह है कि एक ठोस एक अर्धगोले पर खड़े एक शंकु के आकार का है, जिनकी त्रिज्याएं जो है तीन सेंटीमीटर हैं और शंकु की ऊंचाई जो है चार सेंटीमीटर है। इस ठोस का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल पाई के पदों में ज्ञात कीजिए। देखिए पहले डायग्राम बनाते हैं। डायग्राम क्या बोला है, कह रहा है कि एक ठोस है एक अर्धगोले पर खड़े एक शंकु के आकार का है। ठीक है, मतलब अर्धगोले पर खड़ा एक शंकु है। तो देखो इसका डायग्राम इस तरह बनेगा कि पहले हम बना देते हैं एक अर्धगोला। देखो यह अर्धगोला है आपका, अब इस अर्धगोले पे एक शंकु खड़ा हुआ है। ठीक है, ये अर्धगोला है, उस पे शंकु खड़ा हुआ है, तो ये इसका व्यास हो गया। देखिए इसको मान लेते हैं शंकु का ए है, ये आपका बी पॉइंट है, ये आपका सी पॉइंट है। ठीक है, अब जो जो दिया है उसको लिखते हैं। ठीक है, चलो पढ़ते हैं। देखो दिया है एक ठोस एक अर्धगोले पर खड़े एक शंकु के आकार के जिनकी त्रिज्या तीन सेंटीमीटर है, त्रिज्या तीन सेंटीमीटर है। ठीक है, त्रिज्या तीन सेंटीमीटर का मतलब कि यहाँ से अगर इसकी मैं ऊंचाई देखूं, ठीक है, तो त्रिज्या का मतलब ये चीज यहाँ से लेकर यहाँ तक, ठीक है, ये कितना है तीन सेंटीमीटर त्रिज्या दे रखा है। ठीक है, इसके बाद बोला है शंकु की ऊंचाई चार सेंटीमीटर, शंकु यहाँ से लेकर यहाँ तक है, उसकी ऊंचाई कितनी है चार सेंटीमीटर, मतलब यहाँ तक और यहाँ तक ऊंचाई कितनी है चार सेंटीमीटर है। इसके बाद इस ठोस का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल पाई के पदों में ज्ञात कीजिए। अब पूरा का पूरा जो फिगर दिख रहा है इसका संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल पूछ रहा है। ठीक है, कि संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होगा। तो चलो लिखते हैं, यहाँ पे लिखेंगे ठोस का ठोस का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल।
संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल। तो देखो क्या होगा फार्मूला, ठोस का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल में क्या होगा, एक तो आप लोगों का एक अर्धगोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल जो बार बार दिख रहा है, अर्धगोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल और प्लस ये शंकु का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, दोनों को जोड़ेंगे तभी तो संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल निकलेगा। तो एक तो हो जाएगा आप लोगों का अर्धगोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल, अर्धगोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल, पृष्ठीय क्षेत्रफल प्लस शंक्वाकार भाग, प्लस शंक्वाकार भाग का, शंक्वाकार भाग का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल, ठीक है। तो क्या हो जाएगा आपका अर्धगोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल का फार्मूला क्या होता है, यहाँ पे लिखेंगे तो इसका फार्मूला होता है आपका टू पाई आर स्क्वायर, ठीक है, और प्लस ये आपका क्या है शंक्वाकार भाग का क्षेत्रफल, शंक्वाकार भाग का वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल फार्मूला क्या होता है पाई आर एल, ठीक है। तो ये हो जाएगा आप लोगों का two pi r square plus pi r L. L की जगह हम लिख सकते हैं क्योंकि एल का फार्मूला होता है आप लोगों का, एल की जगह हम लिख, लिख सकते हैं कि करड़ी में H square plus R square, यह फार्मूला होता है एल का। तो हमने डायरेक्ट यह फार्मूला लिख दिया आसानी से हल करने के लिए। इसके बाद हम लोग करेंगे क्या, यहाँ से कि पाई के पदों में निकालना है, तो ये हो जाएगा आप लोगों का टू पाई इंटू are, त्रिज्या कितना दिया है, त्रिज्या तीन दिया है, ठीक है, तो त्रिज्या का तीन का स्क्वायर हो जाएगा प्लस ये भी हो जाएगा पाई गुणे आर का वैल्यू तीन इंटू एच, एच का स्क्वायर, एच दिया है कितना चार, तो हो जाएगा चार का स्क्वायर और प्लस आर कितना है तीन, तो तीन का स्क्वायर हो जाएगा। तो ये हो जाएगा आपका टू पाई इंटू तीन की स्क्वायर करोगे तो नौ प्लस ये क्या हो जाएगा तीन पाई और करड़ी में क्या हो जाएगा चार चौको सोलह और तीन तिहाई नौ, तो हो जाएगा आपका टू पाई इंटू नौ प्लस तीन पाई इंटू करड़ी में नौ और सोलह कितना हो जाएगा पच्चीस, इसको गुणा करोगे तो नौ दूनी क्या अठारह पाई और प्लस ये क्या हो जाएगा तीन पाई इंटू पच्चीस का वर्गमूल क्या होता है पाँच, तो हो जाएगा आपका अठारह पाई और प्लस पाँच तिहाई पंद्रह पाई, ठीक है, पंद्रह पाई, और दोनों को अगर जोड़ दोगे तो आठ पाँच तेरह, दो एक तीन, तैंतीस पाई, तैंतीस पाई सेंटीमीटर स्क्वायर इसका आ जाएगा ठोस का संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल। पाई के पद में पूछा था इसलिए हमने पाई को वैल्यू नहीं रखा है, पाई के पद में हिलाया है, ठीक है। तो इस प्रकार यह लगेगा। I hope clear हो गया होगा, बहुत आसानी से हमने इस चीज को बताया है, ठीक है। तो चलिए ये भी प्रश्न क्लियर हो गया, ठीक है, नोट कर लेना इसको, देखो अच्छा प्रश्न है। चलो आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। चलिए देखिए मेरे प्यारे बच्चों अगला प्रश्न, अगला प्रश्न यह है कि पानी की सतह से 14 मीटर ऊपर जहाज के डेक पर खड़े एक व्यक्ति का एक पहाड़ी की चोटी से उन्नयन कोण कितना अंश है, 60 डिग्री, तथा पहाड़ी के आधार से अवनमन कोण कितना है, 30 है। पहाड़ी की ऊंचाई तथा जहाज से दूरी ज्ञात कीजिए, ठीक है। देखिए जब इस प्रश्न का प्रश्न आ जाए सबसे पहले आप डायग्राम बना के, डायग्राम अगर आपका अच्छा बन गया तो ये प्रश्न आसानी से लग पाएगा, ठीक है। तो कह रहा है कि सबसे पहले कि पानी की सतह से 14 मीटर ऊपर, ठीक है। चलिए सबसे पहले हम लोग बनाएंगे पानी का डेक, ठीक है। अब देखो यहाँ पे चित्र बना रहा हूँ, तो ये आपका समुद्र का तल है, उसके 14 मीटर ऊपर, 14 मीटर ऊपर तक पानी भरा हुआ है, ठीक है। 14 मीटर ऊपर तक पानी भरा हुआ है, ये इसका डेक हमने बना दिया, ठीक है। डेक जो कि कितना ऊपर है, 14 मीटर, ठीक है, 14 मीटर यहाँ पे व्यक्ति खड़ा है, ठीक है। फिर कह रहा है कि पानी की सतह से 14 मीटर ऊपर जहाज के डेक पर खड़े एक व्यक्ति का एक पहाड़ी की चोटी से उन्नयन कोण कितना है, 60 डिग्री। अब ये देखो इसके ऊपर पहाड़ी है, ठीक है, यहाँ ऊपर पहाड़ी खड़ी हुई है, ठीक है, और पहाड़ी खड़ी हुई है और उसका पूछ रहा है उन्नयन कोण, ठीक है। तो उन्नयन कोण मतलब क्या होता है, व्यक्ति की आंखों से उन्नयन कोण मतलब नीचे से ऊपर देखने पे। तो यह जो उन्नयन कोण है इसका, ये कितना डिग्री दिया है, 60 डिग्री दिया है, ठीक है। नाम रख लो इसका, देखो ए नाम रख लो, इसका आप नाम बी रख लो, इसका नाम सी रख लो, इसका नाम आप डी रख लो, इसका नाम आप ई रख लो, ठीक है। तो वही कह रहा है कि व्यक्ति का एक पहाड़ी की चोटी से उन्नयन कोण 60 अंश है तथा पहाड़ी के आधार से अवनमन कोण 30 अंश है। पहाड़ी का आधार क्या है यहाँ पे, तो पहाड़ी का आधार यह है, ठीक है, यह पूरा पहाड़ी है, ठीक है। तो पहाड़ी का आधार क्या है, यह। इसका पूछ रहा है अवनमन कोण 30 अंश। अवनमन कोण क्या होता है कि ऊपर से हम लोग देखते हैं नीचे, ठीक है, तो अवनमन कोण यह हो जाएगा कितना अंश, 30 अंश, यह अवनमन कोण हो गया, ठीक है। अब हमसे पूछा है कि पहाड़ी की ऊंचाई, पहाड़ी की ऊंचाई मतलब एसी की ऊंचाई बताइए। फिर पूछा है कि जहाज से दूरी मतलब ए ई डी, ये जो व्यक्ति यहाँ पे डेक है, ये व्यक्ति खड़ा है, इससे इस पहाड़ी की दूरी कितनी, मतलब डी, डी सी की वैल्यू बताइए, ठीक है। तो डी सी की वैल्यू हमको मालूम नहीं है, तो इसको मान लो यक्स, एक्स मीटर मान लो कि यक्स मीटर दूरी है यह, ठीक है। अब चलो देखो कैसे लगाएंगे इसको, अब फिगर बन गया हम लोगों का।
अब इसको लगाना है, कैसे लगाएंगे ध्यान से समझिएगा। सबसे पहले हम लोग लिखेंगे यहाँ पे कि चित्रानुसार, पूरा डिटेल में लिखना पड़ता है। लिखोगे कि चित्रानुसार मतलब चित्र के अनुसार जो जो माने हो उसका नाम लिखना पड़ेगा। चित्रानुसार ईडी, ईडी ये जो ईडी है वो क्या है, चित्रानुसार ईडी उस व्यक्ति की ऊंचाई है, उस व्यक्ति की ऊंचाई, उस व्यक्ति की ऊंचाई, ऊंचाई जो कि चौदह मीटर है, चौदह मीटर है, चौदह मीटर है, जो जहाज के, जो कहाँ पे, जो जहाज के डेक पर खड़ा है, डेक पर खड़ा है, डेक पर खड़ा है। ठीक है, यहाँ तक हो गया। फिर लिखोगे यहाँ पे ए सी, ए सी क्या है लिखोगे, ए सी जो है एक पहाड़ी है, ए सी एक पहाड़ी है, तो ए सी को आपने क्या माना कि एक पहाड़ी है। ठीक है, यहाँ तक हो गया। इसके बाद देखो ध्यान से, इसके बाद कोण ए ई बी, ए ई बराबर कितना है, साठ अंश। लिखोगे कोण ए ई बी बराबर कितना अंश, साठ अंश। ठीक है, अब देखो ध्यान से, B E C, B E C साठ अंश है, अरे बी ई सी कितना है, तीस अंश। तो देखो बी ई सी जो है वो बराबर होगा आपका ई सी डी के, मतलब कि यह वाला कोण जो है वह इस कोण के बराबर होगा, एकांतर अंतर कोण होगा कि नहीं, बिल्कुल होगा। ये तीस अंश, तो ये भी कितना अंश होगा, तीस अंश। तो यहाँ पे लिखोगे नीचे कि कोण बी ई सी, ठीक है, बराबर होगा कोण किसके, ई सी डी के, ई सी डी के, कितना अंश, तो दोनों हैं आप लोगों के तीस अंश। और यहाँ बीच में कारण लिख देना, किस कारण से बराबर है, तो एकांतर कोण है इसलिए बराबर है। ठीक है, एकांतर कोण है इसलिए क्या हो गए हैं, दोनों बराबर हो गए हैं। यहाँ तक तो कंफर्म है आप लोगों का। ठीक है, अब देखो ई डी।
ई डी, ई डी कितना है? चौदह सेंटीमीटर। ई डी जितना है उतना ही आपका बी सी होगा, क्योंकि यह दोनों दूरी आपस में बराबर होगा, आयत बन रहा है। तो ई डी बी सी के बराबर है, तो ई डी जो है वो बी सी के बराबर है और दोनों कितना है तो चौदह मीटर है। ठीक है, दोनों कितना है? चौदह मीटर। तो यहाँ पे लिखना पड़ेगा आपको चौदह मीटर है। यहाँ तक क्लियर है। फिर पहाड़ी की ऊंचाई हमसे पूछा है कि पहाड़ी की ऊंचाई हमको ज्ञात कीजिए। तो पहाड़ी की ऊंचाई कैसे निकलेगा? अगर हम पहाड़ी की ऊंचाई की अगर हम बात करें तो पहाड़ी की ऊंचाई कैसे निकलेगा? A B plus B C, A B और प्लस बी सी, इन दोनों को जोड़ूंगा तभी तो पहाड़ी की ऊंचाई निकलेगा, क्योंकि पहाड़ी की ऊंचाई क्या है आपकी? ए सी। तो ए सी बराबर क्या हो जाएगा आपका? ए बी में बी सी हम जोड़ेंगे तो आपका ए सी प्राप्त होगा। ये पहाड़ी की क्या हो गई? ऊंचाई हो गई। ठीक है, यहाँ तक चीजें क्लियर हैं। चलिए अब लिखेंगे हम लोग पहाड़ी की जहाज से दूरी। लिखेंगे कि माना पहाड़ी की जहाज से दूरी, जहाज से दूरी। देखो पहाड़ी की जहाज से दूरी क्या होगा, मैं दिखा दूं चित्र में। तो पहाड़ी की जहाज से दूरी मतलब डीसी बराबर एक्स, ये आपका पहाड़ी है, ये आपका जहाज है, तो ये दूरी भी हमको ज्ञात करना है। तो वही चीज लिखा हूँ कि माना पहाड़ी की जहाज से दूरी जो होगा डीसी, तो वो डीसी किसके बराबर होगा? ईबी के बराबर होगा, और दोनों कितने हैं? यक्स मीटर। अब आपको डीसी ईबी के बराबर क्यों है तो दिखाना पड़ेगा चित्र, आपको समझ में आ जाएगा आप लोगों को। देखो ये आपका डीसी है, डीसी, तो ये जितना डीसी होगा उतना आपका ईबी होगा। ठीक है, जितना आपका डीसी होगा उतना आपका ईबी होगा। ठीक है, यहाँ तक चीजें क्लियर हैं। अब देखो क्या करोगे, अब सबसे पहले अब जाएंगे हम लोग त्रिभुज ई डी सी में। किसमें जाएंगे? त्रिभुज ई डी सी में। चित्र दिखाना पड़ेगा तभी समझ में आएगा। ई डी सी में जा रहे हैं हम लोग, ई डी सी में। अब ई डी सी में देखो यह नब्बे अंश का है, समकोण त्रिभुज बनाना है ई डी सी में। इसमें देखो एक आधार हमको मालूम है, क्योंकि कोण के नब्बे अंश के सामने भुजा क्या होती है? कर्ण होती है, तो कर्ण निकल गया। यह आधार मालूम है या आपका लंब मालूम है। तो ई डी सी में कौन सा फार्मूला लगाएंगे? टेन थीटा, क्योंकि टेन थीटा बराबर क्या होता है? लंब बटे कर्ण। ठीक है, तो यहाँ पर लिखेंगे वही चीज हमने लिखा है यहाँ पे कि त्रिभुज ई डी सी में, ई डी सी में हम लिखेंगे टेन तीस अंश। ठीक है, क्योंकि इसमें जो कोण है तीस अंश का है, इस त्रिभुज में कोण क्या है? तीस अंश, दिख रहा है ना आप लोगों को? इस त्रिभुज में कोण क्या है? तीस अंश, तो हमने लिखा है टेन तीस अंश।
टेन तीस अंश बराबर क्या होगा, लंब बटे कर्ण। तो लंब यहाँ पे क्या था, ई डी, तो ई डी, ठीक है, लंब बटे आधार होता है टेन थीटा बराबर, तो ई डी लंब, आधार क्या हो जाएगा आपका डी सी, तो डी सी आधार हो गया। और दोनों का वैल्यू हमको मालूम है, ई डी का वैल्यू कितना मालूम है दिखा देता हूँ भाई, ई डी बराबर चौदह और डी सी बराबर एक्स, तो ई डी बराबर यहाँ पे हो गया आपका चौदह और डी सी बराबर क्या होगा एक्स। तो टेन तीस अंश का वैल्यू कितना होता है, एक बटे करणी में तीन, तो ये हो गया आपका एक बटे करणी में तीन बराबर चौदह बटे कितना है एक्स, ठीक है। यहाँ से अगर मैं एक्स को उड़ाई में करूँ तो एक्स बराबर क्या आ जाएगा आपका चौदह करणी में तीन, ठीक है, इतना आ जाएगा। एक्स बराबर क्या आ जाएगा चौदह करणी में तीन। और एक्स को हमने क्या माना था, एक्स को हमने माना था डी सी बराबर ई बी, मतलब कि आप ये कह सकते हो कि डी सी या ई बी दोनों का वैल्यू कितना आ गया चौदह करणी में तीन आ गया, ठीक है, इतना तो कह ही सकते हो बिल्कुल, ठीक है, इतना मीटर। यहाँ तक कंफर्म है आप लोगों का। चलो हाँ, एक चीज और है कि इसको आप हल कर दो, चौदह गुणे करणी में तीन, करणी में तीन का वैल्यू हमको दिया था क्वेश्चन में ही, करणी में तीन का वैल्यू है एक दशमलव सात तीन दो, तो यहाँ पे एक दशमलव सात तीन दो जैसे रखोगे और यहाँ पे आप मल्टीप्लाई करोगे तो आपको देखने को मिलेगा चौबीस दशमलव दो चार, ठीक है, इतना मीटर आ जाएगा। तो यहाँ तक कंफर्म हो। चलो तो एक चीज, पहा-, पहाड़ से जहाज की दूरी, पहाड़ की जहाज से दूरी जो हमने ये माना था, ये तो दूरी हमको मालूम चल गया। तो यहाँ पे लिख लेना कि अतः, अतः पहाड़ की जहाज से दूरी, पहाड़ की जहाज से जो दूरी है वो तो हमको मालूम चल गया कि कितना है, चौबीस दशमलव दो चार मीटर है, ठीक है, एक चीज तो हमको मालूम चल गया। अब हमें पहाड़ की ऊंचाई बस ज्ञात करना है, ठीक है। तो पहाड़ की ऊंचाई ज्ञात करने के लिए हम लोग दूसरे त्रिभुज में जाएंगे, ठीक है। कौन सा त्रिभुज, तो लिखोगे त्रिभुज ए बी ई में। अब हम जा रहे हैं ए बी ई में। अब ए बी ई क्या है, चित्र देखता हूँ, ए बी ई में इस वाले त्रिभुज में जा रहे हैं, ठीक है। तो ये तो आपका कर्ण हो जाएगा, ठीक है, कर्ण हो गया। दिया क्या है, देखो डी सी और E B, B, B E, E B कहिए या इसको बी की, अभी वैल्यू निकला है ई बी, ई बी का वैल्यू कितना निकला है चौबीस दशमलव दो चार। तो अगर ये आपका चौबीस दशमलव दो चार है, ठीक है, तो ये, ये भी आराम से निकल सकता है, ठीक है, क्योंकि आधार बटे लंब, चाहे लंब बटे आधार, टेन थीटा लगाएंगे लंब बटे आधार निकाल लेंगे, तो ये हो जाएगा ए बी ई में टेन कितना अंश का वैल्यू साठ अंश का, क्योंकि उसमें साठ अंश था, तो टेन साठ अंश बराबर लंब, लंब क्या हो जाएगा हमारे पास ए बी, और आधार हमारे पास क्या था ई बी। तो टेन साठ अंश का वैल्यू कितना होता है करड़ी में तीन बराबर ए बी तो हमको निकालना है, और ए बी का वैल्यू अभी मालूम चला है कि चौबीस दशमलव दो चार, ये रखिए या तो मैं चौदह करड़ी में तीन रख दे रहा हूँ, आसान पड़ेगा, तो हमने चौदह करड़ी में तीन रख दिया, तो इसका इसमें गुणा होगा तो ये हो जाएगा करड़ी में तीन गुणे चौदह करड़ी में तीन बराबर ए बी, तो ये गुणा हो जाएगा तो हो जाएगा चौदह करड़ी में तीन गुणा करड़ी में तीन होगा तो सिर्फ तीन आएगा बराबर ए बी, तो चौदह तीन बयालीस बराबर ए बी, तो ए बी बराबर कितना आ गया बयालीस, ठीक है, तो बयालीस आ गया ए बी बराबर। लेकिन हमको ए बी के वैल्यू हमको चाहिए नहीं, हमें तो पूरा पहाड़ की ऊंचाई चाहिए। तो पहाड़ की ऊंचाई को हमने माना था ए सी, पहाड़ की ऊंचाई को हमने क्या माना था ए सी माना था। तो लिखेंगे कि पहाड़ की ऊंचाई हमको ज्ञात करनी क्या थी, पहाड़ की ऊंचाई। तो पहाड़ की ऊंचाई अगर हमको ज्ञात करना है मतलब ए सी ज्ञात करना है, तो ए सी बराबर हमने क्या बताया था आपको कि ए बी और प्लस क्या होगा बी सी। तो यहाँ ए बी का वैल्यू तो मालूम चल गया कि ए बी बराबर बयालीस आया है और बी सी का वैल्यू मालूम था चौदह, ठीक है। तो बी सी दोनों को जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा चार दो छः और चार एक पाँच, कितना आ गया छप्पन। तो छप्पन मीटर क्या आ गई पूरी के पूरी पहाड़ की ऊंचाई, ठीक है। पहाड़ की ऊंचाई मतलब यह ए सी की वैल्यू, क्योंकि हमको मालूम था कि यह तो चौदह है और ये अभी निकला था आप लोगों का, अभी जस्ट निकला है, कितना निकला है बयालीस, ये आपका बयालीस निकला है। दोनों को जोड़ेंगे तो ए सी की हमें पूरी की पूरी पहाड़ की ऊंचाई ज्ञात हो गया। तो देखो ये आपके दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है, तो थोड़े डिफिकल्ट होंगे, तो आराम आराम से समझोगे तो समझ में आ जाएगा आप लोगों को। चलो ये भी प्रश्न क्लियर हो गया, अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। चलिए देखिए अगला प्रश्न, देखिए प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है। कह रहा है कि त्रिभुज एबीसी में सिद्ध कीजिए कि कॉस ए प्लस बी बटे दो बराबर साइन सी बटे दो है। देखिए ये भी सिंपल है, कैसे हल करोगे। देखो इसका मेथड ये होता है कि त्रिभुज एबीसी में बात करिए ना, तो हम लोग जानते हैं कि अगर त्रिभुज की बात कर रहा है कि कोई एक त्रिभुज है, ठीक है, आपका ए है बी है सी, इसका कोण ए, इसका कोण बी और इसका कोण सी है, ठीक है। तो उसमें कह रहा है कि सिद्ध कीजिए कि कॉस ए प्लस बी बटे दो बराबर साइन सी बटे दो है। तो हम लोग लिखेंगे कि हम जानते हैं कि, यहाँ पे लिखोगे कि हम जानते हैं कि त्रिभुज के अंतःकोणों का योग कितना होता है एक सौ अस्सी अंश। त्रिभुज के अंतः कोणों का योग अंतःकोणों का योग बराबर 180 अंश। तो हम कह सकते हैं कि कोण ए प्लस कोण बी और प्लस कोण सी, तीनों अंतःकोण इनको मिलाएंगे तो कितना अंश होना चाहिए, 180 अंश, क्योंकि हम लोग जानते हैं त्रिभुज के अंतःकोणों का योग 180 अंश होता ही है। ठीक है, चलो अब करना क्या है, देखो जो भी सिद्ध करने के लिए आएगा यही देखते हैं कि यहाँ पे क्या दिया है, A plus B, A plus B दिया है ना, तो यहाँ से ए प्लस बी का वैल्यू निकाल लो। ठीक है, मतलब यहाँ से ए और यहाँ से बी निकाल लो, ए बी निकालोगे तो क्या होगा, 180 अंश, कोण सी उधर जाएगा तो कोण सी माइनस में आ जाएगा, क्योंकि प्लस उधर जाएगा तो माइनस में, तो यहाँ ए प्लस बी बराबर 180 माइनस सी आ गया। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। बस अब करना क्या है यहाँ पे कि हमें सिद्ध करना था कि कॉस ए प्लस बी बटे में दो, इससे हमें साइन सी बटे दो बनाना है। तो यहाँ पे लिख लेना एल एच एस लेने पे, एल एच एस लेने पर, तो देखो हमने एल एच एस ले लिया, एल एच एस में आर एच एस प्राप्त करना, तो ये हो जाएगा आपका cos A plus B, A plus B का वैल्यू क्या है, 180 माइनस सी और बटे में दो, इसे हल करोगे तो ये आ जाएगा आपका कॉस 180 बटे दो और माइनस सी बटे दो, अलग अलग हमने भाग दे दिया, तो इसको काट दोगे तो नब्बे बार में कट जाएगा, तो आ जाएगा कॉस नब्बे माइनस सी बटे दो। अब फार्मूला आपको मालूम है कि कॉस नब्बे माइनस थीटा बराबर क्या होता है आपका साइन थीटा है, फार्मूला होता है। तो कॉस नब्बे माइनस सी बटे दो क्या हो जाएगा आपका साइन सी बटे दो। किस फार्मूले से, तो यहाँ फार्मूला लिख देना कि कॉस नब्बे माइनस थीटा बराबर होता है साइन थीटा, इस फार्मूले से हमने इसको किया है। अब देखो यहाँ पे आर एच एस आ गया आपका, यही सिद्ध करना था, तो यहाँ पे लिखोगे आर एच एस, फिर लिख दोगे हैंस प्रूफ्ड, कि हमने प्रूफ कर दिया इसको। ठीक है, तो छोटा क्वेश्चन है, चार नंबर के लिए आता है। अभी 2022 में भी ये प्रश्न पूछा था, तो देखो आई होप क्लियर हो गया होगा आप लोगों को। ठीक है, चलो अगला प्रश्न देखते हैं। देखो यह प्रश्न बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है मेरे प्यारे बच्चों, बहुत बार एग्जाम में आ चुका है कि यदि बिंदु A comma zero, zero comma B और यक्स कामा वाई संरेख हो तो सिद्ध कीजिए कि यक्स बटे ए प्लस वाई बटे बी बराबर एक हो। देखो जब बोल दिया कि तीनों बिंदु संरेख हो, इसका मतलब त्रिभुज का क्षेत्रफल जीरो के बराबर आएगा, ये तो जानते हो। ठीक है, लिखेंगे यहाँ पे हल करते समय कि चूंकि, यहाँ पे लिख देना है कि चूंकि बिंदु ए, इसको ए नाम दे देते हैं, इसको बी नाम दे देते हैं, इसको सी, चूंकि बिंदु ए जिसका निर्देशांक दिया है ए कामा जीरो तथा बी, बी का निर्देशांक कितना है जीरो कामा बी और, और सी, सी का निर्देशांक है आपका यक्स कामा वाई। ठीक है, संरेख है, क्या लिख दोगे, संरेखीय है।
संरेखी हैं, तो तीनों बिंदु संरेखी हैं, इसलिए यहाँ से लिखोगे इसलिए जो त्रिभुज का क्षेत्रफल होगा, त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होगा, जीरो के बराबर, ठीक है। और त्रिभुज के क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या होता है कि एक बटे दो बड़े कोष्टक में x one y two minus y three plus x two y three minus y one plus x three y one minus y two बराबर क्या है यह जीरो, तो जीरो के बराबर कर दोगे, ठीक है। चलो अब बस वैल्यू रख दो तो हो जाएगा एक बटे दो एक्स वन, ठीक है। एक्स वन देखो ये जो वैल्यू है ये आपका होता है एक्स वन वाई वन, ये होता है एक्स टू वाई टू, ये होता है एक्स थ्री वाई थ्री। अब यहीं से आपको रखना है, तो एक्स वन, एक्स वन की वैल्यू कितना है ए, तो ए बराबर वाई टू, वाई टू की वैल्यू कितना है यहाँ पे, चलो देखो वाई टू, वाई टू क्या हो जाएगा यहाँ पे b minus y three, y three क्या हो जाएगा यहाँ पे वाई, ठीक है, फिर plus x two, x two कितना है जीरो, वाई थ्री कितना है यहाँ से वाई माइनस वाई वन कितना है यहाँ से फिर जीरो, प्लस एक्स थ्री कितना है यहाँ से x y one, y one कितना है जीरो माइनस वाई टू कितना है बी बराबर में जीरो। अब ये हो जाएगा आपका एक बटे दो गुणा करोगे तो हो जाएगा A B minus A Y plus ये तो पूरा का जीरो में जीरो गुणा करोगे जीरो हो जाएगा, प्लस एक्स में जीरो को गुणा करोगे तो जीरो माइनस बी का गुणा एक्स में करोगे तो ये आ जाएगा क्या एक्स बी आ जाएगा और बराबर जीरो। तो ये हो जाएगा आपका एक बटे दो A B minus A Y, ये जीरो जोड़ो तो जीरो ही आएगा, माइनस के एक्स बी बराबर के जीरो। ये गुणा में उधर जाएगा तो भाग में आ जाएगा तो जीरो ही आएगा, तो हो जाएगा A B minus A Y minus के एक्स बी और बराबर जीरो। ये आपका समीकरण प्राप्त हो गया। हमें सिद्ध करना है कि यक्स बटे ए प्लस वाई बटे बी बराबर यहाँ पे एक हमें सिद्ध करना है, ठीक है। अब देखो करोगे क्या, यहाँ पे, यहाँ पे आप काम करो, ए बी को इधर छोड़ दो, बाकी सबको उधर ले जाओ, ठीक है। तो इधर आएगा तो क्या हो जाएगा आपका एक्स बी प्लस में यहाँ पे एक्स बी प्लस में माइनस ए वाई इधर जाएगा तो प्लस ए वाई, ठीक है। अब देखो एक साइड हमें एक बनाना है तो इधर एक कब आ सकता है, जब ए बी से भाग दूंगा तो ए बी का भाग इधर भी दे दो, ए बी का भाग इधर भी, ए बी का भाग इधर भी, यहाँ पे लिख देना ए बी का भाग देने पर।
ए बी का भाग देने पर, तो यहाँ पे कटेगा तो क्या आ जाएगा एक बराबर, यहाँ से देखो बी से बीस कैंसिल, यहाँ से देखो ए से ए कैंसिल, तो इधर बच जाएगा यक्स अपान ए और प्लस इधर बच जाएगा वाई अपान बी। हमको यही सिद्ध करना था, इसको सही से लिखा जाए तो ऐसे लिखा जाएगा x upon A plus Y upon B बराबर एक। देखो यही सिद्ध करना था, यही आ गया, ठीक है। तो हैंस प्रूव्ड, तो ये आप लोगों का बिल्कुल क्या हो गया, सिद्ध हो गया। तो इस प्रकार का प्रश्न का इसी तरह सिद्ध करना होता है। I hope clear हो गया होगा आप लोगों को, बहुत अच्छे से हमने समझाने का प्रयास किया है, ठीक है। चलिए क्लियर हो गया होगा अच्छे तरीके से। कि निम्नलिखित बारंबारता बटन का समांतर माध्य 25 है तो P का मान ज्ञात कीजिए। देखिए समांतर माध्य हमको आगे ही दे दिया कि समांतर माध्य 25 है, अब पूछा है कि P का मान ज्ञात कीजिए, जो ये P यहाँ पे P का मान ज्ञात कीजिए। देखिए वर्ग अंतराल दिया है जीरो से लेके दस, दस से लेके बीस, बीस से लेके तीस, तीस से लेके चालीस, चालीस से लेके पचास, मतलब दस दस का अंतर दिया हुआ है। और बारंबारता दिया है कि जीरो से लेके दस तक बारंबारता पाँच है, दस से लेके बीस तक बारंबारता अठारह है, बीस से लेके तीस तक बारंबारता पंद्रह है और तीस से लेके चार चालीस तक बारंबारता पी है। यही पी हमको निकालना है कि तीस से लेके चालीस तक बारंबारता कितना होगा और चालीस से लेके पचास तक बारंबारता छः है। अब हमसे समांतर माध्य दे दिया है पच्चीस, पी का वैल्यू पूछा है। देखिए मेरे प्यारे बच्चों ध्यान से आप लोग समझिएगा, समांतर माध्य निकालने की तीन विधि होती है। समांतर माध्य निकालने की तीन विधि मैं दिखा भी देता हूँ। यहाँ पे हमने फार्मूला बताया था। एक प्रत्यक्ष विधि होता है, सूत्र होता है सिग्मा एफ आई एक्स आई बटे में सिग्मा एफ आई, ठीक है। और एक होता है कल्पित माध्य विधि, जो कि अब लोगों का ये फार्मूला होता है A plus sigma F I D I बटे में सिग्मा एफ आई। और एक होता है पग विचलन विधि, सिग्मा एक्स, एक्स पे बार बराबर A plus sigma F I U I बटे में सिग्मा एफ आई इंटू में एच। देखो तीनों विधि से लगाओगे ना तो तीनों विधि से आंसर सेम ही आपको मिलने वाला है। अब आपका मन कि पग विचलन विधि लगा दीजिए, कल्पित माध्य विधि लगा दीजिए, प्रत्यक्ष विधि लगा दीजिए, आपका मन कोई भी लगा सकते हैं। आपका टीचर कोई लगा सकता है, कोई दोस्त आपका अलग, अलग लगा सकता है फार्मूला, लेकिन आंसर आपको सेम आएगा। लेकिन देखिए मैं इसमें सबसे सिंपल विधि लगा रहा हूँ, प्रत्यक्ष विधि, जो कि सिंपल फार्मूला है और आसानी से आ भी जाएगा। क्या होता है कि सिग्मा अरे यक्स पे बार बराबर sigma F I X I और बटे में सिग्मा एफ आई। देखिए इस फार्मूला की यूज करेंगे तो हमें तो एक एफ आई चाहिए और एक एक्स आई चाहिए और एक सिग्मा एफ आई एक्स चाहिए। तो उसके लिए देखिए हम लोग प्रत्यक्ष विधि लगा रहे हैं, ठीक है। देखो कैसे लगाएंगे प्रत्यक्ष विधि के लिए हमने कॉलम यहाँ पे बनाया है। प्रत्यक्ष विधि के लिए देखिए ये आपका वर्ग अंतराल है, ये बारंबारता, तो एक तो कॉलम वर्ग अंतराल का बनेगा, आई एक देखो वर्ग अंतराल हो गया, ठीक है। और प्रत्यक्ष विधि लगा रहे हैं ना तो उसके लिए पहले एक्स आई चाहिए, तो उसके लिए पहले कॉलम एक्स आई बनाओगे, इसके बाद बारंबारता लिखोगे। बारंबारता मतलब ये वाला पोर्शन, ठीक है। और जब बारंबारता निकल जाएगा तो अगला कॉलम बनेगा एफ आई और एक्स आई का, इन दोनों का गुणनफल बनेगा F I into X I. देखिए प्रत्यक्ष विधि जब भी आप लगाओगे ऐसा ही कॉलम आपको बनाना पड़ेगा जब भी प्रत्यक्ष विधि लगाओगे, क्योंकि प्रत्यक्ष विधि में चाहिए क्या, एफ आई चाहिए एक्स आई चाहिए और दोनों का गुणनफल चाहिए।
यही चाहिए। तो प्रत्यक्ष विधि जब भी लगाओगे तो ये कॉलम आपको बनाना पड़ेगा। तो हालांकि हमने कॉलम बना दिया यहाँ पे वर्ग अंतराल, और वर्ग अंतराल जैसा कि देख पा रहे हो यहाँ पे जीरो से लेके दस, दस से लेके बीस, बीस से लेके तीस, तीस से लेके चालीस, चालीस से लेके पचास तक है। यहाँ पे नोट कर देता हूँ, ठीक है, आराम से। चलिए यहाँ नोट करता हूँ। तो एक तो आपका हो जाएगा जीरो से लेके दस तक, ठीक है, और अगला आपका है दस से लेके बीस तक, फिर क्या आपका बीस से लेके तीस तक, ठीक है, फिर क्या तीस से लेके चालीस तक, और फिर आपका आ जाएगा चालीस से लेके पचास तक। यही था। देखो एक्स आई कैसे निकलता है, तो एक्स आई निकलता है कि देखो पहली संख्या है दूसरी संख्या, दोनों को जोड़कर दो का भाग दे दोगे ना तो एक्स आई निकल जाएगा। जैसे दस में जीरो जोड़ोगे तो दस, और दस में दो का भाग दोगे तो पाँच, ठीक है। इसी तरह इसका एक्स आई निकालना होगा। इसका एक्स आई मतलब मध्यमान होता है, मध्यमान मतलब कि दस और बीस के बीच क्या आएगा, तो दस और बीस के बीच पंद्रह आएगा। तो आपको मालूम है, जिनको नहीं मालूम है तो वो दस और बीस जोड़ेंगे तो तीस, और तीस में दो का भाग देंगे तो मालूम चलेगा कि पंद्रह है, ठीक है। जैसे तीस और बीस और तीस के बीच क्या आता है, तो आप कहोगे कि बीस और तीस के बीच पच्चीस आता है। और जिनको नहीं मालूम रहेगा तो जोड़ लेंगे कि बीस और तीस पचास, और पचास में दो का भाग देंगे तो पच्चीस आएगा। इसी तरह तीस और चालीस के बीच क्या आता है, पैंतीस आता है, मैं डायरेक्ट लिख देता हूँ पैंतीस आता है, ठीक है। इसी तरह चालीस और पचास के बीच क्या आता है, पैंतालीस आता है, तो डायरेक्ट पैंतालीस लिख देता हूँ। जिनको नहीं मालूम रहेगा वो दोनों संख्या को जोड़कर दो का भाग दे देगा, एक्स आई निकल जाएगा। और एफ आई तो आपको ऑलरेडी दिया हुआ है, एफ आई तो ये आपका एफ आई मतलब बारंबारता होता है, पाँच अट्ठारह पंद्रह पी छः। तो क्या दिया है इसका, इसका तो पाँच दिया है, इसके बाद अट्ठारह दिया है, तो अगला कॉलम में यहाँ पे अट्ठारह होगा, अट्ठारह के बाद पंद्रह दिया है तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, पंद्रह हमने भर दिया, पंद्रह के बाद पी है तो यहाँ पे पी भर दूंगा, इसके बाद छः है तो छः भर दिया, ठीक है। अब देखिए F I into X I मतलब F I into X I, इन दोनों का गुणनफल, तो पाँच में पाँच का गुणा करोगे तो कितना आ जाएगा, पाँच में पाँच गुणा करोगे तो पच्चीस आ जाएगा। और अट्ठारह में पंद्रह का गुणा करोगे तो कितना आ जाएगा, जब अट्ठारह में पंद्रह का गुणा करोगे तो ये आ जाएगा दो सौ सत्तर, तो यहाँ पे दो सौ सत्तर लिख दिया। इसी तरह पच्चीस में जब हम पंद्रह का गुणा करेंगे तो आएगा तीन सौ पचहत्तर, तो इसके कॉलम में इसके सीधा में हम लोग देंगे तीन सौ पचहत्तर। इसी तरह आपका पैंतीस है, पैंतीस को गुणा पी में करोगे तो ये आ जाएगा पैंतीस पी, ठीक है। इसी तरह पैंतालीस को गुणा जब छः में करोगे तो कितना आ जाएगा दो सौ सत्तर, तो इसके सोजा नीचे लिख दोगे दो सौ सत्तर, बस हो गया। अब देखिए हम लोग क्या करेंगे, फार्मूला में आपको दिखाऊं तो फार्मूला में चाहिए था क्या हमको, हमको फार्मूला में चाहिए सिग्मा एफ आई। सिग्मा मतलब होता है जोड़, जो एफ आई का कॉलम है ना उसका योग करो। और एक चाहिए हमको sigma F I X I, जो एफ आई एक्स आई का कॉलम बना है उसका योग। तो देखिए हमें चाहिए इसका एफ आई का योग, तो चलो यहाँ पे एफ आई का योग हम लोग निकाल देते हैं।
तो यहाँ पे लिखेंगे हम लोग कि sigma F I, F I का मतलब होता है जो भी एफ आई का कॉलम उसका योग, ठीक है, इसको जोड़ो। तो देखो जोड़ोगे तो कितना आ जाएगा, देखो पंद्रह और पंद्रह पाँच कितना हो जाएगा बीस, अब बीस और अठारह की बात करें तो बीस दो तीस अड़तीस, और अड़तीस और अड़तीस और छः कितना हो जाएगा चौवालीस, और चौवालीस में पी जोड़ोगे तो चौवालीस पी हो जाएगा। तो सिग्मा एफ आई आ गया आपका चौवालीस बटे क्या आ गया पी, ठीक है। इसी तरह सिग्मा एफ आई यू आई यह कॉलम भी उसमें हमको फार्मूला में चाहिए। तो यहाँ अगर हमने निकालूं कि सिग्मा एफ आई और एक्स आई, तो sigma F I X I अगर पूरा टोटल अगर निकालूं तो यहाँ पे जब टोटल आप जोड़ोगे तो ये आ जाएगा, देखो इसको तो छोड़कर पैंतीस पी तो आपका योगफल में आएगा, पैंतीस पी को छोड़कर दो सौ सत्तर, तीन सौ पचहत्तर, दो सौ सत्तर, पच्चीस जोड़ोगे ना तो नौ सौ चालीस आएगा। क्या आएगा नौ सौ चालीस। और जब नौ सौ चालीस में पैंतीस पी जोड़ोगे तो नौ सौ चालीस प्लस पैंतीस पी आएगा, पैंतीस पी, नौ सौ चालीस प्लस पैंतीस पी आएगा, ठीक है। तो sigma F I X I भी निकल गया, ठीक है। अब यहाँ पे हम लोग फार्मूला अप्लाई करेंगे, ठीक है। लिखेंगे इसलिए समांतर माध्य बराबर, समांतर माध्य बराबर कौन सा फार्मूला लगाएंगे, क्योंकि हम प्रत्यक्ष विधि लगा रहे हैं तो प्रत्यक्ष विधि का फार्मूला यहाँ पे यूज करेंगे, जो कि होता है यहाँ पे समांतर माध्य बराबर सिग्मा एफ आई एक्स आई और बटे में होता है सिग्मा एफ आई, यह फार्मूला होता है। अब वैल्यू बस रखना है। देखो sigma F I X I, I और देखो समांतर माध्य, समांतर माध्य ऑलरेडी हमको दे रखा था, दिया था कि नहीं, आगे ही बोल रखा था कि समांतर माध्य पच्चीस है, तो समांतर माध्य की जगह तो हम तो क्या लिखेंगे पच्चीस, तो यहाँ हमने पच्चीस लिख दिया। और sigma F I X I कितना आया यहाँ से नौ सौ चालीस और प्लस कितना है पैंतीस पी, ठीक है, और बटे में सिग्मा एफ आई है, सिग्मा एफ आई कितना है चौवालीस और प्लस पी, ठीक है, यह है। अब करना क्या, अब गुणा करना है, चौवालीस प्लस पी का गुणा जब पच्चीस में होगा, ठीक है, तो चौवालीस गुणा जब पच्चीस में अगर हम करेंगे तो चौवालीस गुणा यहाँ पे अगर हम पच्चीस में कर देंगे तो कितना आ जाएगा, गुणा करके देख लो, तो मैं गुणा कर देता हूँ, आएगा आपका ग्यारह सौ। आप लोग गुणा कर देना, मैं गुणा कर लिया हूँ, ग्यारह सौ आएगा। जब चौवालीस गुणा पी में करोगे तो ग्यारह सौ, आप प्लस पच्चीस को गुणा जब पी में करोगे तो ये तो आने वाला है पच्चीस पी, ठीक है, और बराबर यहाँ पे कुछ नहीं तो एक, और इतना गुणा एक में करोगे तो इतना ही रहने वाला है, नौ सौ चालीस प्लस पैंतीस पी रहने वाला है। चलो यहाँ तक हो गया ना। अब देखो इसके आगे हम लोग करेंगे क्या, सिंपल कि ये तो आपका है ग्यारह सौ।
ये 940 इधर आएगा तो आपका हो जाएगा माइनस के 940 बराबर, इधर आपके बच गया पैंतीस पी, ये प्लस पच्चीस पी उधर जाएगा तो माइनस पच्चीस पी, ठीक है। अब ग्यारह सौ में से हम लोग क्या करेंगे, 940 घटा देंगे तो आपका बच जाएगा 160 बराबर। अब पैंतीस पी में से अगर पच्चीस पी घटा दोगे तो कितना बच जाएगा, पैंतीस में से पच्चीस जाएगा तो दस, तो दस पी बच गया, ठीक है। अब हमें करना क्या है कि यहाँ से हमें पी का वैल्यू निकालना है। जब पी का वैल्यू अगर निकालोगे तो 160 बटे कितना आ जाएगा, 10 आ जाएगा, ठीक है। और जब भाग दोगे तो पी बराबर कितना आ जाएगा, सोलह, पी बराबर सोलह आ गया, ठीक है। अब पी का मान पूछा था, पी का मान कितना आ गया, सोलह। तो इस तरह प्रश्न हमेशा था, अभी 2022 में प्रश्न आया था, किसमें भी 2022 में प्रश्न आया था। ऐसे ही प्रश्न बनेंगे आपके एग्जाम में, ऐसे ही आपको लगाना पड़ेगा। तो तीन विधि होता, तीन विधि से कोई विधि लगा देना। हालांकि हमने यहाँ पे प्रत्यक्ष विधि लगाया था। क्वेश्चन पहला क्लियर हो गया ना आप लोगों को, कोई डाउट नहीं होना चाहिए, पूरा एक एक स्टेप हमने बताया है। चलिए पहला प्रश्न क्लियर हो गया, दूसरा प्रश्न पढ़ते हैं।
चलिए मेरे प्यारे बच्चों अगला प्रश्न देखते हैं। देखो अगला प्रश्न यह है, इसमें आपको माध्यिका पूछ लिया है, करेक्ट निम्नलिखित आंकड़ों से माध्यिका की गणना कीजिए। देखिए माध्यिका की एक ही फार्मूला होता है और उसका एक ही तरीका होता है लगाने का। जैसे यहाँ पे अंक दिया है कि जीरो से लेकर दस के बीच विद्यार्थियों की संख्या पाँच है, दस से लेकर बीस जो अंक है उनके बीच विद्यार्थियों की संख्या पंद्रह है, बीस से लेकर तीस के बीच जो अंक है उनमें विद्यार्थियों की संख्या तीस है, तीस से लेकर चालीस तक अंक पाने वाले विद्यार्थियों की संख्या आठ है, चालीस से लेकर पैंतालीस अंक पाने वाले विद्यार्थियों की संख्या दो है। ये आपको आंकड़ा दिया है और पूछ रहा है माध्यिका। तो माध्यिका निकालने का एक ही फार्मूला होता है, उसमें आप तीन कॉलम बनाओगे, एक तो अंक वाला, एक विद्यार्थियों की संख्या वाला, और एक संचयी बारंबारता निकलता है सी एफ की वैल्यू, ठीक है। बस फिर आपका आंसर आ जाएगा। इसका फार्मूला क्या होता है, मैं फार्मूला दिखा देता हूँ आप लोगों को। देखो फार्मूला ये होता है कि माध्यिक बराबर एल प्लस एन बटे टू माइनस सी एफ बटे में एफ इंटू में एच, ठीक है। अब एल क्या होता है, एन बाई टू क्या होता है, सी एफ क्या होता है, एफ क्या होता है, एच क्या होता है, वो कॉलम में जब हम लोग लगाएंगे तो खुद मालूम चल जाएगा आपको। मैं बता दूंगा कि एल का वैल्यू कौन है, सी एफ का वैल्यू कौन है, एफ का वैल्यू क्या है, एच का वैल्यू क्या है, सब आपको ऑटोमेटिक समझ में आ जाएगा, ठीक है। चलिए अब करना क्या हम लोगों को, सबसे पहले तो हम लोग इस कॉलम को बनाएंगे। अंक है तो अंक को पहले कंप्लीट कर लेते हैं। पहले अंक क्या है, जीरो से लेकर दस, दस से लेकर बीस, यहाँ तक भरेंगे। तो जीरो से लेकर दस है ना, तो यहाँ लिखेंगे जीरो से लेकर दस, ठीक है। इसके बाद दस से लेकर बीस है ना, तो यहाँ भरेंगे दस से लेकर बीस। इसके बाद बीस से लेकर तीस है तो बीस से लेकर यहाँ भरेंगे तीस। फिर क्या है, तीस से लेकर चालीस, तो तीस से लेकर यहाँ पे भरेंगे चालीस। तीस से लेकर चालीस हो गया, चालीस से लेकर पचास, तो यहाँ हो जाएगा चालीस से लेकर पचास, ठीक है। फिर विद्यार्थी संख्या, तो विद्यार्थी संख्या क्या है, पाँच, पाँच के बाद क्या है, पंद्रह, पंद्रह के बाद क्या है तीस, तीस के बाद क्या है आठ, आठ के बाद क्या है दो, ठीक है। यहाँ तक हो गया कंप्लीट आप लोगों का। अब देखो यह संचयी बारंबारता जिसे हम लोग सी एफ कहते हैं, क्या कहते हैं, सी एफ कहते हैं, संचयी बारंबारता। ये कैसे निकलता है, देखो संचयी बारंबारता निकलता है, जैसे पाँच है तो पाँच को आप ऑटोमेटिक पाँच यहाँ पे लिख दो। इसके बाद दूसरा निकालना है तो पंद्रह में इस पाँच को जोड़ो तो पंद्रह और पाँच कितना हो जाएगा बीस। अब अगला निकालना है तो बीस में इस तीस को जोड़ो तो कितना हो जाएगा पचास, ठीक है। अगला निकालना है तो पचास में इस साठ को जोड़ोगे तो हो जाएगा आपका अंठावन। फिर अगला निकालना है तो अंठावन में दो जोड़ोगे तो हो जाएगा साठ। इस तरह हम लोग क्या निकालते हैं, सी एफ निकालते हैं, ठीक है। चलिए, और ये विद्यार्थियों की जो संख्या आता है मेरे प्यारा बच्चों इस माध्यिका में, तो विद्यार्थियों की संख्या टोटल एन के बराबर होता है। तो एन बराबर कितना गया, पंद्रह पाँच बीस और बीस और तीस पचास और पचास और दस या साठ, एन बराबर कितना आ गया, साठ आ गया, ठीक है। तो एन बराबर साठ है। अब करना क्या हम लोगों को, फार्मूला अप्लाई ना अप्लाई करना है, लेकिन फार्मूला अप्लाई करने के लिए हमें माध्यिक वर्ग चाहिए, और माध्यिक वर्ग कैसे हम लोग ढूंढते हैं, ठीक है, वो देखिए। माध्यिक वर्ग हम लोग ढूंढने के लिए पूरा का पूरा डिपेंड करता है एन पे, पूरा का पूरा डिपेंड एन पे करता है। माध्यिक वर्ग जब भी निकालना है तो आप एन बटे टू निकालोगे, माध्यिक वर्ग जब भी खोजना है तो एन बटे टू, ठीक है, हमेशा। तो एन बटे टू, एन कितना है तीस, तो देखो अगर एन बटे टू निकालेंगे तो एन का वैल्यू कितना है साठ, और साठ में दो का भाग देंगे तो एन का वैल्यू कितना आ जाएगा तीस, एन बटे टू का वैल्यू तीस आ गया, ठीक है। अब देखेंगे कि तीस किस में होगा, तो देखो तीस वाला जो कॉलम होगा वो पचास में होगा, क्योंकि यह बीस है तो इसमें तीस तो होगा नहीं, यह पचास, पचास में आप लोगों का तीस भी आ जाएगा, चालीस भी आ जाएगा, खुद पचास भी आ जाएगा, ठीक है। तो इस वाले कॉलम में तो अब यहाँ से हमने चूज कर लिया कि यही आपका क्या है, माध्यिक वर्ग है, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोगों को इस तरह कॉलम को घेर लेना है, इस तरह स्केल से, यही आपका क्या है, माध्यिक वर्ग है, ठीक है। ये जो है आपका यहाँ पर लिख भी सकते हैं कि यह आपका माध्यिक वर्ग हो गया, ठीक है, माध्यिक वर्ग। अब देखो माध्यिक वर्ग में देखो विद्यार्थियों की संख्या हम लोग एफ से डिनोट करते हैं, तो इसमें एफ का वैल्यू क्या है, तो माध्यिक वर्ग में जो माध्यिक वर्ग हमने चूज किया है तो ये वाला तो आप लोगों का एफ का वैल्यू आ गया, ये वैल्यू आपका क्या है एफ। और यह इसमें इस माध्यिक वर्ग में जो ये बीस और तीस का कॉलम दिख रहा है, इसमें जो छोटा है बीस, यह आपका एल का वैल्यू कहलाता है, निम्न सीमा। तो ये तो आपका एल, एल का वैल्यू निकल गया। और सी एफ देखो माध्यिक वर्ग के जस्ट ऊपर वाला जो वैल्यू होता है ये सी एफ का वैल्यू कहलाता है, मतलब संचयी बारंबारता, ठीक है। तो ये सी एफ का वैल्यू, तो देखो यहाँ पे एफ का वैल्यू मालूम चल गया, यहाँ पे हम लिख भी देते हैं, ठीक है। देखो एल, एल बराबर तो हमको बीस मालूम चल गया, ठीक है।
अंतराल देखो, अंतराल कितना का है, दस दस का अंतराल है, तो अंतराल को हम एच कहते हैं, तो एच बराबर तो दस आ गया, दस दस का अंतराल दिया है, ठीक है। इसके बाद एफ, एफ का वैल्यू कितना है, एफ का वैल्यू तीस आ गया, और इसी तरह सी एफ, सी एफ का वैल्यू कितना आ गया, सी एफ का वैल्यू बीस आ गया, ठीक है। तो सारी वैल्यू तो आपको मालूम चल गया, बस अब फार्मूला लगाना है। तो लिखोगे इसलिए माध्यिका बराबर, देखो इसे माध्यिका को या माध्यक को दोनों बात एक ही होता है, ठीक है। तो माध्यिका बराबर फार्मूला लिखोगे कि माध्यिका और फार्मूला क्या होता है, फार्मूला होता है आपका एल प्लस कोष्टक में एन बटे टू माइनस के सी एफ, फिर पूरे के पूरे बटे में होता है यहाँ पे एफ, फिर कोष्टक बंद, फिर होता है यहाँ पे एच, ठीक है। ये फार्मूला होता है, आप तो अप्लाई कर लेना है बस। एल, एल का वैल्यू कितना दिया है जी, बीस, और प्लस एन बटे टू, एन बटे टू कितना था, तीस आया था ना, एन बटे टू निकाले थे तो, तो एन बटे टू कितना आएगा, तीस, क्योंकि एन का वैल्यू साठ है, साठ का आधा करेंगे तो तीस, minus C F, C F का वैल्यू कितना आया है, बीस, और बटे एफ, एफ का वैल्यू कितना आया है, तीस, ठीक है, और इंटू में एच, एच का वैल्यू कितना है, दस, ठीक है। चलिए इसे हल करेंगे तो ये तो आ जाएगा आपका बीस प्लस तीस में से बीस जाएगा तो दस, और बटे में तीस और गुणे में बीस, देखो एक जीरो से एक जीरो कट गया है, ठीक है। तो देखो हो जाएगा, अरे यहाँ बीस नहीं होगा ये तो दस है ना, तो दस ही रहने वाला है, दस है तो यहाँ पे भी दस होगा, तो एक जीरो से एक जीरो क्या हो गया, कैंसिल, ठीक है। और बच गया ऊपर क्या, बीस प्लस दस को गुणा एक में करोगे तो दस, और नीचे बच गया आप लोगों का तीन, ठीक है। अब होगा यहाँ पे, तो ये तो हो जाएगा आप लोगों का बीस, अब प्लस दस में जब तीन का भाग दोगे तो कितना जाएगा, लगभग दस कितना हो जाएगा, तीन तिहाई नौ, फिर दशमलव, फिर तीन तिहाई नौ, फिर तीन तिहाई नौ, इस तरह जाता रहेगा। तो बीस में जोड़ोगे तीन तो बीस तिहाई, बीस में तीन जोड़ोगे तो हो जाएगा आपका तेईस, और प्लस तीन और तीन, ये आपका लोगों आ जाएगा माध्यक, ठीक है। तो ये हो गया आप लोगों का आंसर इतना तेईस दशमलव तीन तीन। तो इस प्रकार लगाते हैं। तो मेरे प्यारे बच्चों, आप लोगों को अब माध्यक माध्यिका निकालने का तरीका मालूम हो गया। ये कई तरीका होता है, सिर्फ आप लोगों का यही नियम होता है और इस नियम से लगाया जाता है। I hope आपको क्लियर हो गया होगा मेरे प्यारे बच्चों। चलो आगे बढ़ेंगे और अगला प्रश्न देखेंगे। चलिए देखिए, यह प्रश्न बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये मॉडल पेपर में भी आया था, 2022 में भी ये पेपर आया था, 2023 के मॉडल पेपर में यह प्रश्न है, ठीक है। देखो कैसे लगाओगे, इसका तरीका समझो। पहले देखो क्या प्रश्न पूछा है कि निम्नलिखित सारणी किसी मोहल्ले के 25 परिवारों में से भोजन पर हुए दैनिक व्यय को दर्शाती है, ठीक है। 25 परिवारों के दैनिक व्यय को दर्शाती है, जैसे दैनिक व्यय रुपए में है और एक परिवारों की संख्या, मतलब 100 से लेकर 150 के जो व्यय हैं, खर्च हैं, उनमें परिवारों की संख्या 4 है।
डेढ़ सौ से लेकर दो सौ, परिवार संख्या पाँच, दो सौ लेकर ढाई सौ बारह, अढ़ाई सौ से लेकर तीन सौ दो, तीन सौ लेकर साढ़े तीन सौ दो दिया है। फिर यहाँ पे है कि एक उपयुक्त विधि द्वारा भोजन पर हुआ माध्य व्यय ज्ञात कीजिए। कह रहा है कि कोई एक विधि, कोई भी उपयुक्त विधि आप लगा सकते हो और माध्य ज्ञात करना, क्योंकि माध्य ज्ञात करने की तीन विधि होती है। अभी मैं, मैंने आप लोगों को बताया कि माध्य ज्ञात करने की तीन विधि होता है, प्रत्यक्ष विधि, कल्पित माध्य विधि, पग विचलन विधि। वही कह रहा है कि तीनों विधि में से जो भी आपको उपयुक्त लग रहा है उसका आप इस्तेमाल करो और व्यय ज्ञात कीजिए, कितना खर्च हो रहा है वो ज्ञात करना है। तो देखो मेरे प्यारे बच्चे, जब ऐसे बड़ा बड़ा आंकड़ा दे दे, सौ से लेकर डेढ़ सौ, डेढ़ सौ लेकर दो सौ, दो सौ लेकर ढाई सौ, इसमें बस अंतर देखो, अंतर कितना है, पचास का पचास का। जब अंतर आपको सेम मिल जाए ना तो एक ही विधि आपको लगानी है, सिर्फ कल्पित माध्य विधि, ठीक है। देखो कल्पित माध्य भी बड़ा हो जाएगा, ऐसा है कि पग विचलन विधि आसान पड़ेगा, ये लगा दो। जब भी देखो मैं आपको बता रहा हूँ, जब भी आंकड़ा बड़ा बड़ा दिया है और अंतर अगर सेम है, तो अंतर अगर सेम है ना, तो ये पग विचलन विधि सबसे सिंपल मानी जाती है और पग विचलन विधि से तुरंत आंसर आ जाएगा। तो हालांकि इस, इस सवाल में हम पग विचलन विधि लगा रहे हैं, ठीक है। देखो पग विचलन विधि लगाने के लिए सबसे पहले आपको कॉलम क्या बनाना रहेगा, दो कॉलम तो ऑलरेडी बनेगा, एक आपका दैनिक व्यय रुपए में, एक परिवारों की संख्या, तो एक दैनिक व्यय और एक परिवारों की संख्या, ये दो कॉलम तो आपको बनना अनिवार्य ही है। उसके बाद आप लोगों का अगला कॉलम बनेगा एक्स आई का और दूसरा कॉलम बनेगा यू आई का। यू आई बराबर एक्स आई माइनस ए बटे एच होता है। हालांकि इतना बढ़िया फार्मूला यूज नहीं करेंगे, हम आसान तरीका से आपको बता देंगे। फिर अगला कॉलम बनेगा एक्स आई और यू आई का गुणनफल बनेगा। ये किस विधि का बता रहा हूँ आपको, पग विचलन विधि, ठीक है। पग विचलन विधि का यही मेथड होता है। पहले आप एक्स आई निकालो, इसके बाद यू आई निकालो, इसके बाद दोनों का गुणनफल एक्स आई यू आई निकालो, बस फिर आंसर आ जाएगा आप लोगों का। चलिए तो पहले दैनिक व्यय रुपए में है, तो देखो दैनिक व्यय यहाँ से डेढ़ सौ से लेकर यहाँ साढ़े तीन सौ तक। अब मैं इसको नोट करता हूँ, ठीक है, लाइन बाय लाइन, ठीक है, आप लोग भी नोट मेरे साथ करो। तो देखो पहले स्टार्ट हुआ था कहाँ से, सौ से लेकर डेढ़ सौ, तो पहला तो हो जाएगा आपका सौ से लेके डेढ़ सौ, ठीक। दूसरा था डेढ़ सौ लेके दो सौ, तो डेढ़ सौ से लेके दो सौ। अगला था दो सौ से लेके ढाई सौ, फिर अगला था ढाई सौ से लेके तीन सौ, और फिर था तीन सौ से लेके साढ़े तीन सौ, ठीक है। हमने पुटअप कर दिया। परिवारों की संख्या कितना था ये भी यहाँ पे है नोट, वही भर रहा हूँ, चार पाँच बारह दो दो, तो यहाँ भर लेता हूँ। तो पहला वाला में था चार, इसके में था पाँच, इसके में था बारह, ये भी दो है, नीचे वाला में भी दो है, ठीक है। अब निकालने वाला हूँ एक्स आई। आई एक्स आई निकालने का फार्मूला आपको मालूम है। एक्स आई मतलब होता है मध्यमान, मतलब कि सौ से डेढ़ सौ के बीच क्या आएगा, ठीक है। तो सौ से लेकर डेढ़ सौ के बीच क्या आएगा, एक सौ पच्चीस आएगा।
तो यहाँ पे 125 भर देंगे। जिनको समझ में नहीं आ रहा है कि कैसे होगा तो पहली और दूसरी संख्या को जोड़ लो, फिर दो का भाग दे दो। जैसे डेढ़ सौ में सौ जोड़ोगे तो कितना हो जाएगा, ढाई सौ, और ढाई सौ में दो का भाग दोगे तो एक सौ पच्चीस ही तो आएगा, ठीक है। चलिए तो उस तरह भाग दे के आप निकाल लीजिएगा, हालांकि मैं डायरेक्ट निकाल रहा हूँ। अब आप यही बताओ कि डेढ़ सौ और दो सौ के बीच क्या आएगा, एक सौ पचहत्तर आएगा, तो यहाँ पे एक सौ पचहत्तर भर दोगे। इसी तरह दो सौ और ढाई सौ के बीच क्या आएगा, दो सौ पच्चीस आएगा, तो दो सौ पच्चीस भर दिए, ठीक है। इसी तरह ढाई सौ और तीन सौ के बीच क्या आएगा, इसमें भी आपका दो सौ पचहत्तर आएगा, तो दो सौ पचहत्तर भर दिए। इसी तरह तीन सौ और साढ़े तीन सौ के बीच क्या आएगा, तीन सौ पच्चीस आएगा, तो तीन सौ पच्चीस भर दिए, ठीक है। चलो अब देखो यहाँ पे यू आई निकालने का तरीका क्या होता है। तो यू आई निकालने का तरीका है एक्स आई माइनस ए बटे एच होता है। तो इतना बड़ा फार्मूला यूज नहीं करेंगे। देखो सिंपल, सबसे पहले हम लोग यहाँ पे कल्पित माध्य खोजेंगे। कल्पित माध्य क्या होता है, ठीक है, जिसे हम लोग ए कहते हैं, ए का वैल्यू, ठीक है, ए का वैल्यू क्या होता है, क्योंकि फार्मूला मैं आपको बताऊं, देखो पग विचलन विधि में क्या होता है, पहले ए आता है, ठीक है, इसके बाद plus sigma F I U I बटे में sigma F I into H आता है। तो ए जो है ना, इसको कल्पित माध्य बोलते हैं। तो ए इसमें से कहाँ कौन सा कॉलम में ए होगा मैं बता रहा हूँ। देखो एक्स आई जो कॉलम दिख रहा है, एक्स आई में जो बीच में आएगा वही ए होता है। जैसे दो ऊपर से हमने छोड़ दिया और दो नीचे से छोड़ दिया, ये जो बीच में आपको दिख रहा है यही आपको ए कहलाएगा, ठीक है। कभी कभी क्या होगा कि दो ऊपर छोड़ दोगे, दो नीचे छोड़ दोगे, बीच में दो संख्या बच जाएगी, तो इन दो संख्या में से किसी को भी तुम ए मान सकते हो, ठीक है। अगर वैसा सिचुएशन आता है कि बीच में दो बच रहा है तो दोनों में से किसी को ए मान सकते हो। हालांकि यहाँ पे एक ही बच रहा है कि दो ऊपर से छोड़ दिया, दो नीचे से छोड़ दिया, बीच में जो आ रहा है उसी को ए मानते हैं। अगर ए आपको मिल गया तो ए के सामने वाला को आप जीरो मान लो, ठीक है, उसके ऊपर जाओगे तो माइनस एक, उसके ऊपर जाओगे तो माइनस दो, और जीरो के नीचे आओगे तो एक, और फिर एक नीचे आओगे तो दो, बस। देखो यू आई निकल गया। अब इतना आप लोगों को करना नहीं है कि एक्स आई माइनस ए बटे एच करूंगा तो ये नहीं, देखो डायरेक्ट आप निकाल सकते हो इस तरह। ए मिलेगा, ए को सामने वाला जीरो मानो, उसके ऊपर माइनस एक माइनस दो, और जीरो के सामने नीचे जाओगे तो एक, एक नीचे जाओगे तो दो, बस। अब अगला है आपका F I U I. F I U I मतलब इन दोनों का गुणनफल, ठीक है। एफ आई यू आई पूछा ना, तो एफ आई ये है, एफ आई और यू आई इसका गुणनफल है, एफ आई यू आई का गुणनफल, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, चार चार दूनी के आठ, माइनस आठ, फिर पाँच को गुणा माइनस एक में करोगे तो माइनस के पाँच, फिर बारह गुणा जीरो में करोगे तो जीरो, दो गुणा एक में करोगे तो दो, दो गुणा दो में करोगे तो चार। तो देखो एफ आई यू आई भी निकल गया, एफ आई और यू आई का गुणनफल हमने निकाल दिया यहाँ पे, ठीक है। तो ये भी यहाँ तक कंप्लीट हो गया। तो अब देखो यहाँ पे आपका sigma F I U I चाहिए, तो यहाँ पे निकाल देते हैं हम लोग sigma F I U I, मतलब इसका योगफल। तो देखो आठ पाँच तेरह, माइनस का तेरह और चार दो छः प्लस के छः, माइनस तेरह में से आप प्लस छः जाएगा तो कितना बचेगा आपका, माइनस के सात। तो यहाँ पे बच गया आप लोगों का माइनस के सात, ठीक है। तो माइनस सात यहाँ पे बच गया। इसके बाद क्या करोगे, और क्या चाहिए, सिग्मा एफ आई चाहिए ना, तो सिग्मा एफ आई यहाँ पे है, तो इसका निकाल देते हैं यहाँ पे sigma F I, sigma F I बराबर कितना हो जाएगा, यहाँ पे जोड़ लेते हैं तो जोड़ने पर पच्चीस आएगा, ठीक है, क्योंकि दो दो चार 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 आठ बारह आठ बीस पाँच पच्चीस से तो आएगा, तो यहाँ पच्चीस हो गया। यहाँ तक चीज़ें क्लियर हैं, आपको कोई डाउट? बिल्कुल यहाँ पे कोई भी डाउट आप लोगों का नहीं होना चाहिए, बिल्कुल आप लोगों को क्लियर है। इसके बाद करना क्या है, इसके बाद एक पेज ले लेता हूँ, ठीक है, इसके बाद तो सिर्फ फार्मूला ही लगाना है, फिर आंसर आ जाएगा। देखो एक पेज हमने ले लिया, इसके बाद आप फार्मूला लिखोगे, ठीक है, फार्मूला हो जाएगा एक्स पे बार बराबर समांतर माध्य निकालना है, कौन विधि द्वारा, पग विचलन विधि, तो उसी का हम लोग फार्मूला लिखेंगे। एक्स पे बार बराबर क्या होता है, ए प्लस कोष्टक में sigma F I U I, देखो फार्मूला लिखना है किसी कीमत पे आप लोगों को, फिर सिग्मा एफ आई और इनटू में क्या होता है एच, यही फार्मूला होता है और इसी फार्मूला पे हम लोग लगाएंगे। तो चलो रख देते हैं। तो देखो ए, ए का वैल्यू कितना है दो सौ पच्चीस, क्योंकि ए को हमने दो सौ पच्चीस माना है, तो हो जाएगा दो सौ पच्चीस और plus sigma F I U I, sigma F I U minus के साथ, तो माइनस के साथ बट में सिग्मा एफ आई पच्चीस, तो यहाँ पर लिखेंगे पच्चीस इंटू में एच, एच मतलब वर्ग अंतराल, देखो वर्ग अंतराल कितना का है तो पचास, पचास का वर्ग अंतराल आपको दिख रहा होगा, ठीक है, तो यहाँ पे लिख दोगे आप पचास, ठीक है। अब चलो इसे हल करोगे तो हो जाएगा दो सौ पच्चीस और प्लस इसे कटाओगे तो पच्चीस गुना के पचास और माइनस सात, माइनस सात को गुणा दो में करोगे तो माइनस के चौदह, ठीक है, तो आ जाएगा दो सौ पच्चीस प्लस गुणा माइनस में करोगे तो माइनस के चौदह, और दो सौ पच्चीस में जब चौदह घटाओगे तो आ जाएगा आपका दो सौ ग्यारह, और ये जो दो सौ ग्यारह आया है यही आप लोगों का आ गया व्यय, उसका खर्च, ठीक है, दो सौ ग्यारह, दो सौ ग्यारह रुपया उसका क्या आ गया, खर्च आ गया, ठीक है। तो देखो मेरे प्यारो बच्चों इस प्रकार हम लोग लगाएं, देखो कितना प्यारा प्रश्न भी दो हज़ार बाईस में पूछा है, दो हज़ार तेईस के मॉडल पेपर में भी ये प्रश्न दिया था, इतना महत्वपूर्ण है। देखो आपको सारे मेथड, आपको तरीका मालूम हो जाएगा ना, तो क्वेश्चन कोई भी आएगा और तरीका अगर आपको मालूम है तो किसी भी क्वेश्चन को आसानी से आप लोग लगा सकते हो, ठीक है, बस तरीका मालूम होना चाहिए। तो ये भी प्रश्न आपने क्लियर कर लिया अच्छे से। चलो अगला प्रश्न बढ़ते हैं। चलो देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर। देखिए क्वेश्चन नंबर फोर में आपको दोनों क्वेश्चन सॉल्व हो जाएंगे, क्योंकि इस क्वेश्चन में निम्नलिखित आंकड़ों का माध्य पूछा है बहुलक, तो माध्य निकालना तो आप लोग बहुत सीखे हो और बहुलक निकालना भी सीख जाओगे कि बहुलक का क्या तरीका होता है। देखो बहुलक का भी एक ही फार्मूला होता है और माध्यिका का भी एक ही फार्मूला। तो माध्यिका वाला क्वेश्चन तो आप लोग जान गए कैसे लगाना है, बहुलक का भी एक ही फार्मूला होता है, उसी पर लगता है। बस दिक्कत होता है माध्य में, माध्य में तीन फार्मूला होता है, ठीक है, प्रत्यक्ष विधि, कल्पित माध्य विधि, पग विचलन विधि। बाकी बहुलक का एक ही तरीका होता है, माध्यिका का भी एक ही तरीका होता है। माध्यिका, माध्यिका तो आपने सीख लिया है इस वीडियो में आप, और इस सवाल में आप लोग बहुलक निकालना भी सीख लोगे, क्योंकि इस क्वेश्चन में बोला है कि माध्य भी निकालना है, बहुलक भी निकालना है। ये दो हज़ार बाईस में प्रश्न पूछा गया था, तो माध्य भी निकाल लेंगे, बहुलक भी। पहले हम लोग बहुलक निकालना सीख लेते हैं, फिर माध्य भी इसका निकाल लेंगे।
चलो तो देखो इसका कॉलम बना लेते हैं। कॉलम में बस दो ही चीज बनाना होता है, एक आपका वर्ग अंतराल बनाना होता है, एक बारंबारता बनाना होता है, बस सिंपल। तो देखो एक आपका वर्ग अंतराल का कॉलम बन जाएगा, एक कॉलम तो आपका वर्ग अंतराल बना दे रहा हूं यहाँ पे, और एक कॉलम आपका बारंबारता का बन जाएगा। देखो बहुलक निकालने में बहुत सिंपल होता है, ज्यादा कॉलम बनाना नहीं होता, बस दो ही कॉलम जो दिया होता है। तो एक वर्ग अंतराल का, एक बारंबारता का, बस यहाँ पे फिलअप कर देते हैं। वर्ग अंतराल क्या दिया है, दस से बीस, तो लिखेंगे कि दस से लेकर बीस तक, तो दस से लेकर बीस तक बारंबारता कितना है, चार, तो यहाँ पे आप चार लिख दोगे। फिर बीस से लेकर तीस, तो यहाँ पे लिखोगे बीस से लेकर तीस, बीस से लेकर तीस तक बारंबारता कितनी, आठ, तो आप आठ लिख दोगे। इसी तरह तीस से लेकर चालीस तक, तीस से लेकर चालीस तक बारंबारता कितना है, दस, तो आप दस लिख दोगे। इसी तरह चालीस से लेकर पचास, तो चालीस से लेकर पचास तक बारंबारता कितना है, बारह, तो आप बारह लिख दोगे। फिर आगे बढ़ोगे तो पचास से लेकर साठ, पचास से लेकर साठ तक बारंबारता दस है, तो आप दस लिखोगे। फिर साठ से लेकर सत्तर तक बारंबारता कितना है, चार है, तो चार लिख दोगे। दिख रहा है कि नहीं आप लोगों के यहाँ तक। इसके बाद सत्तर से लेकर अस्सी तक बारंबारता दो है, तो दो लिख दोगे। यहाँ तक टोटल आपका दिया था, हमने पूरा का पूरा अच्छे से लिख दिया, ठीक है। तो देखो वर्ग अंतराल बारंबारता लिख दिया। अब करना क्या होता है, तो इसका मैं फार्मूला दिखा देता हूँ आप लोगों को। देखो फार्मूला यह होता है इसका बहुलक निकालने का कि L plus F one minus F zero बटे two F one minus F zero minus F two बटे एच, ठीक है। अब एफ वन क्या है, एफ टू क्या है, एफ जीरो क्या है, एल क्या है, एच क्या है, सब समझ में आ जाएगा। देखो जिस प्रकार हम लोग माध्यिका निकाल रहे थे तो माध्यिक वर्ग हम लोग देख रहे थे, उसी प्रकार हम लोग इसमें बहुलक वर्ग देखेंगे। अब बहुलक वर्ग कैसे ढूंढेंगे कि जिसकी बारंबारता सबसे अधिक होगी, तो बारंबारता सबसे अधिक क्या है, बारह की, तो यही आपका बहुलक वर्ग कहलाएगा। तो यह आपका क्या हो गया, बहुलक वर्ग, जिसकी बारंबारता अधिक होगी वही बहुलक वर्ग कहलाएगा। तो बारंबारता अधिक बारह की थी, बहुलक वर्ग हो गया। तो बहुलक वर्ग हो गया, तो जो आपने बहुलक वर्ग चूज किया है तो यह आपका होता है एफ वन, यह क्या होता है आपका एफ वन। एफ वन के ऊपर जाओगे तो यह दस आपका एफ जीरो कहलाएगा, और एफ वन के नीचे आओगे तो यह वैल्यू आपका एफ टू कहलाएगा, ठीक है। और इसमें जो निम्न है एल निम्न वर्ग की सीमा होती है, तो ये तो एल का वैल्यू हो गया चालीस, और एच, एच क्या होगा, एच मतलब वर्ग अंतराल कितना का था, दस दस का, तो एच बराबर दस आ गया। तो बस सब कुछ वैल्यू मालूम है, बस फार्मूला अप्लाई करो। तो फार्मूला होता है बहुलक बराबर, और देखो फार्मूला हर एक क्वेश्चन में आपको लिखना है, इतना याद रखिएगा। बहुलक बराबर फार्मूला क्या था, एल प्लस कोष्टक में F one minus F zero बटे में two F one minus के एफ जीरो माइनस के एफ टू और बटे में क्या होता है एच, ठीक है। तो देखो एल का वैल्यू कितना है चालीस और प्लस एफ वन का वैल्यू कितना है बारह माइनस एफ जीरो का वैल्यू कितना है दस और बटे में टू एफ वन, तो एफ वन का वैल्यू कितना था बारह, बारह को दोगुना करोगे तो यह चौबीस आ जाएगा। टू एफ वन का मतलब यही तो हुआ, माइनस एफ जीरो का वैल्यू कितना है दस, और माइनस एफ टू का वैल्यू कितना है तो एफ टू का वैल्यू भी दस ही है, तो हो जाएगा दस और इंटू एच का वैल्यू भी दस है, वर्ग अंतराल दस का है। इसे हल करोगे तो कितना हो जाएगा चालीस प्लस और बारह में से दो जाएगा और बारह में से दो कह रहा हूँ, बारह में से दस जाएगा तो दो न बचेगा, और माइनस चौबीस माइनस दस दस माइनस दस माइनस दस माइनस के बीस और इंटू में यहाँ बच गया आपका दस। इसे फिर हल करोगे तो आ जाएगा आपका चालीस प्लस दो बटे चौबीस में से बीस जाएगा तो चार आई इंटू यहाँ पे दस, तो दो दूनी के चार और दो पाँच दस, दो से दो कैंसिल, तो इधर बच गया चालीस और प्लस इधर बच गया आपका पाँच, ठीक है। और चालीस और पाँच कितना होता है पैंतालीस, ये हो गया आप लोगों का आंसर। बहुलक कितना आ गया पैंतालीस। तो इस प्रकार हम लोग लगाते हैं मेरे प्यारे बच्चों। आई होप आपको बहुलक निकालना भी आ गया, ठीक है। तो बहुलक का एक ही तरीका होता है यही, दुनिया का कोई भी सवाल आ जाएगा बहुलक पूछेगा तो यही तरीका लगाओगे बहुलक के लिए, ठीक है। तो क्लियर हो गया ना आप लोगों को। चलिए आइए एक होमवर्क देता हूँ। अब माध्य वाला मैं होमवर्क दे देता हूँ, या माध्य जो है होमवर्क देता हूँ, इसी सवाल का माध्य निकालो। अब माध्य निकालने के देखो अंतराल से मैं ना, तो आप इस्तेमाल कर देना पग विचलन विधि, जिस तरह अभी मैंने बताया ना एक सवाल, पग विचलन विधि से तुम इस क्वेश्चन को माध्य निकाल लेना। हालांकि बहुलक सिखाना सिखाना बहुत जरूरी था, क्योंकि माध्य निकालना तो हमने दो तरीके से बता दिया आप लोगों को दो क्वेश्चन में, ठीक है। तो उसको फिर लगा लेना, आप लोग होमवर्क दे दे रहा हूँ। अब बहुलक निकालना बता दिया। तो देखो ये वीडियो अगर आपने अच्छे से देखा होगा, एक बार और देख लेना, दो बार देख लेना, दस नंबर आपका बिल्कुल फिक्स है, दस नंबर बिल्कुल इस वीडियो से आपका फिक्स है। तो मेरे प्यारे बच्चों वीडियो कैसी लगी, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना। मिलेंगे एक प्यार से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।